नमस्कार मित्रों, साइनी होमियर चैनल में आप लोग स्वागत है। मित्रों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से अपने चैनल पर एक नएा टॉपिक का इस्प्लैनेशन करेंगे। उस ट्रापिक का नाम है मिसेंट्रिक लिंफ नूट्स, आद की गाठें। मित्रों ये आद की गाठें छोड़ी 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 नूट्स बन जाते हैं आद के अंदर जिसमें असानी पीडा होती है, असानी धर्द होता है। यह मिसेंट्रिक लिम्प नोट्स ज्यादा तर बच्चों में पाया जाता है। 70-80% दस साल से नीशे के बच्चों में और 20% एडल में पाया जाता है। मित्तो इस बीमारी में जैसे ही पेशेंट कुछ खाता पीता है। तुरन दर्द चालू होने लगती है। तुरन दर्द होने लगती है। पेशेंट बच्चा चिलाने लगता है। रोने लगता है। खाना पीना खाने से कतराता है। दूद नहीं पीना जाता, खाना नहीं खाना जाता। आइसे कंडिशन में। होमोपैत की शिंगिल मेडसीन सफिसियन्त है इस नोच को खतम करने में इस दर्द को खतम करने में यह दि दर्द पेट के उपरी हिस्से में इपिगाश्यी रीजन में हो रही हो तो उसके लिए सिंगिल दवा यह पीज नाइगग नाइग राथ थर्टी मेटवजा यह की दवा मेटसीन सीवीर दाद होने पर दो दो गंडे पर अहलकी फुल की दाद होने पर दिन भर में चार बार पांच बूत दिया जाए तो हंदर पसंट पेसंट ठीक हो जाता है और मित्रों यही दर्द अगर अमलाइकल रीजन में नाभी के चारों तरफ हो रही हो तो इसमे कलकेरिया फास 30 की पोटनसी दिन भर में तीन से चार बार दिया जाए पांच बूत निश्चित तवर से पेसंट ठीक हो जाता है मित्रों इस दर्द ही नहीं ठीक होता है बलकि यह सिंगल मेटसीन उस लिम्प मिसंट्रिक लिम्प नोर्स मतलबात की गाठों को समाप्त कर द निश्चित तोर से सिंगल मेडसिन सफिसियंट है होमोपैस की मेडसिन सफिसियंट है और बच्चे पेसेंट ठीक हो जाते हैं तो मित्रों यदि यह मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल को दमाएं हम फिर आपसे मिलेंगे